नमस्कार साथियों, <clears throat> मेरा नाम है अभिनव तुषांशु पांडे और आप सभी का स्वागत है अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। हम यहाँ कर रहे हैं परीक्षा की तैयारी। CGBOARD EXAM 2023 के लिए हमारे अभीप्सा के प्लेटफॉर्म पर एग्जाम सीरीज मिशन 2023 चल रहा है और हमारे एप्लीकेशन को आप बड़ी आसानी से प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करें और हमारे साथ में लगातार जुड़े रहें। तो चलिए, हम जो है पूर्व प्रश्न पत्रों की बात कर रहे थे, PYQ सीरीज चल रहा है और PYQ सीरीज में हम लोगों ने पहले लेंस का नियम, विद्युत चुम्बकीय प्रेरण और उसके बाद में जो है ऊर्जा संरक्षण के नियम, इन सारे विषयों पर बातें की हुई हैं। और इसी सिलसिले में अब हम बातें करने वाले हैं स्वप्रेरण के बारे में। स्वप्रेरण क्या होता है, इसका मात्रक लिखिए, किसी कुंडली का जो है स्वप्रेरण किन बातों पर निर्भर करता है, इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले आप क्या करेंगे, पेन कॉपी निकाल लेंगे। तो हम लोगों ने क्या देखा है कि यदि जो है हम किसी कुंडली से जो है जुड़े हुए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को देखने वाले हैं या किसी कुंडली से जुड़े हुए चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर देखें तो ये जो है d phi by D T और यही परिवर्तन की दर जो है अनुक्रमानुपाती होती है D I by D T के। और यहाँ से हमको पता है कि हम बोल सकते हैं कि डी फाई अनुक्रमानुपाती है डी आई के से और हम बोल सकते हैं फाई बराबर एल आई, जहां ये अनुपातिक नियतांक एल जो है यह स्वप्रेरकत्व कहलाता है। अब इसकी निर्भरता जानने के लिए सर्वप्रथम हम एक कुंडली ले लेते हैं। ये एक वृत्ताकार कुंडली है और इस वृत्ताकार कुंडली से बद्ध चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता यदि हमें निकालनी पड़े तो आपको याद होगा कि B का मान होता है म्यू जीरो एन आई बटा दो, ठीक है। अब म्यू जीरो एन आई बटा दो जो है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान हो गया। यदि हम जो है क्या निकालना चाहें कि यदि हम जो है इससे जुड़े हुए चुंबकीय फ्लक्स का मान निकालना चाहें तो चुंबकीय फ्लक्स के लिए जो है हमारे पास में सूत्र क्या है, चुंबकीय फ्लक्स के लिए सूत्र है फाई बराबर फाई बी यानी कि चुंबकीय फ्लक्स बराबर बी डॉट डी ए। यहाँ पर ये डी ए क्या है, क्षेत्रफल है। ये वृत्ताकार कुंडली है तो ओ, ओ, जाहिर सी बात है कि इसका जो क्षेत्रफल होगा वो पाई आर का वर्ग होगा। इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि फ्लक्स बराबर बी गुणा ए और यहाँ पर हो जाएगा म्यू ज़ीरो एन आई बटा दो और यहाँ पर हो जाएगा पाई आर का, पाई आर का वर्ग। फाई का मान मिल जाएगा म्यू ज़ीरो एन आई और पाई आर बटा दो। अच्छा, ये जो फ्लक्स है इसके बारे में हम लोगों ने अभी यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि ये एल आई के बराबर होता है। तो यहाँ पर अगर हम एल आई लिख दें तो हमको दिखाई देगा एल आई बराबर म्यू ज़ीरो एन आई और यहाँ पर हो जाएगा पाई आर का बटा दो। और इस तरीके से जो चीज़ें कटती हैं हम कटा देंगे, ये आई और ये आई गया और एल का मान हो जाएगा म्यू ज़ीरो एन पाई आर बटा दो। ये जो है असल में किसके लिए है, एक वृत्ताकार कुंडली के लिए, लेकिन फिर भी जो है हमको स्वप्रेरकत्व के बारे में पता चल गया। अब हमसे जो है यहाँ पर प्रश्न में क्या पूछ रहा है कि ये स्वप्रेरकत्व जो है वो किन बातों पर निर्भर करता है। तो किन बातों पर निर्भर करता है भाई, एल का मान है म्यू ज़ीरो एन पाई आर. तो इस तरीके से जो है ये किन किन बातों पर निर्भर करेगा, यह त्रिज्या के ऊपर निर्भर कर रहा है, मतलब यह इसके क्षेत्रफल के ऊपर निर्भर करता है। दूसरा है कि यहाँ पर म्यू ज़ीरो पर निर्भर करता है, मतलब यहाँ पर इसकी चुंबकशीलता के ऊपर निर्भर करता है, और एन के ऊपर निर्भर करता है, इसका मतलब यह है कि यहाँ पर इस कुंडली में फेरों की संख्या कितनी है यह इस बात पर भी निर्भर करता है। तो हम लोगों ने सक्सेसफुली 2013 और 2004 में पूछे गए इस प्रश्न का उत्तर दे दिया। हम बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। हम हमारा अगला प्रश्न क्या है, अन्योन्य प्रेरण क्या होता है, और इसका एसआई मात्रक लिखाइए, बताइए। अच्छा, यहाँ पर भी एसआई मात्रक की बात करें तो स्वप्रेरण, स्वप्रेरकत्व एल और अन्योन्य प्रेरकत्व एम, ये दोनों के दोनों जो है बिल्कुल एक जैसी इकाई रखते हैं और इन्हें हम हेनरी से नापते हैं। तो हेनरी इनकी एसआई इकाई है। यहाँ से अगर आप चाहें तो इसका जो है आप डायमेंशनल एनालिसिस यानी कि इसकी विमा भी ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो है बात करते हैं अन्योन्य प्रेरकत्व क्या होता है। अन्योन्य प्रेरकत्व को समझने के लिए हम बात करेंगे कि मान लेते हैं ये हमारी पहली कुंडली है और इस पहली कुंडली का जो है जो क्षेत्रफल है वो है, मतलब उसकी जो त्रिज्या है वो है आर वन, ठीक है, और इस त्रिज्या के आर वन होने के साथ साथ प्रति एकांक लंबाई फेरों की संख्या एन वन है, ठीक है, और इसमें प्रवाहित धारा का मान I one है। अब इन सारी जानकारियों के अलावा जो भी लगेगा हम देख लेंगे। इसके बाद में हम लोगों ने क्या किया कि इसी के अंदर जो है एक दूसरी कुंडली रख दी और इस दूसरी कुंडली का नाम रख देते हैं, भाई ये कुंडली टू रख देते हैं। अब यहाँ पर जो है क्या है, इसकी त्रिज्या है are to, इसके प्रति एकांक लंबाई से गुजरने वाली चुंबकीय चक्करों की संख्या एन टू है और इसमें प्रवाहित धारा आई टू होने वाली है। अब जो है हम जो है चुंबकीय फ्लक्स की बात करेंगे। हमको पता है कि पहली कुंडली में जो है जब फ्लक्स के मान में परिवर्तन होगा तो फ्लक्स में मान में परिवर्तन की दर वो अनुक्रमानुपाती होगी दूसरी कुंडली में उत्पन्न धारा के मान में परिवर्तन की दर के। अब जो है इस प्रकार से हम क्या देखेंगे कि यहाँ पर डी फाई अनुक्रमानुपाती है डी आई टू के, या हम बोल सकते हैं फाई का मान, फाई का मान है एम आई टू, और यहाँ पर एम क्या है, एम जो है पहली कुंडली के सापेक्ष दूसरी कुंडली का अन्योन्य प्रेरकत्व है। अब इस बात की चर्चा हम और डिटेल में करेंगे। तो हम क्या देखेंगे कि भाई अगर जो है पहली कुंडली में चक्करों की संख्या एन वन है, यहाँ पर एन वन कर लेते हैं, पहली कुंडली में, पहली कुंडली में चक्करों की संख्या यदि एन वन है, एन वन आई, भाई एन वन और उससे जुड़ा हुआ फ्लक्स हो जाएगा एन वन फाई बराबर। अब जो है इसके लिए जो है हमारे पास में सूत्र क्या है, तो ये होता है एन, यहाँ एन टू ले लेते हैं, एन टू और यहाँ एन वन बी ए। अब ये एन वन बी ए, इसमें जो है एन वन क्या है, तो एन वन के लिए जो है हम बात कर सकते हैं कि ये हो जाएगा प्रति एकांक लंबाई चक्करों की संख्या एन वन और कुल लंबाई एल, ये जो है हो गया हाँ, कुल मिला के चक्करों की संख्या। बी के लिए जो है हम क्या सूत्र निकाल सकते हैं, तो बी के लिए जो है हमको सूत्र पता है, बी के लिए जो है हमको सूत्र पता है mu zero, mu zero N I two, ठीक है, और क्षेत्रफल हो जाएगा पाई आर वन का वर्ग। अब इस तरीके से जो है हम लोगों को यहाँ पर जो है अन्योन्य प्रेरकत्व के लिए क्या मिलता है, N two N two five बराबर N one N one N two L और म्यू ज़ीरो और उसके बाद में पाई आर वन आर का वर्ग और आई टू। अब यहाँ से जो है हम लोगों को एक बात और पता चलती है कि अभी अभी हम लोगों ने क्या देखा है, अभी अभी हम लोग देखा है कि फाई का मान एम वन आई टू होता है और यहाँ आई टू है तो एम वन का मान क्या हो जाएगा, आप अगर ध्यान से देखें तो एम वन का मान हो जाएगा, एम का मान हो जाएगा N one N two L mu naught pi R का वर्ग। और इस प्रकार से जो है हमको अन्योन्य प्रेरण के लिए जो है सूत्र मिल गया है। इस सूत्र की सहायता से हम क्या-क्या बता सकते हैं, यह किन बातों पर निर्भर करता है? यह निर्भर करता है पहली कुंडली में चक्करों की संख्या, दूसरी कुंडली में चक्करों की संख्या, हाँ, कुंडलियों के मध्य जो है माध्यम जो है उसकी चुंबकशीलता के ऊपर, और उसके बाद में जो है त्रिज्या के ऊपर। तो ऐसे बहुत सारे जो है फैक्टर्स हैं जिनके बारे में हम एक एक करके सीख रहे हैं। 2023 में पूछा गया यह प्रश्न है और हम लोगों ने इसके बारे में जाना। अगले प्रश्न में जो है हम आंकिक प्रश्न सॉल्व करने वाले हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।